नमस्कार, KP news twenty four seven में आपका स्वागत है। मैं हूं आयुषी विजयवर्गीय आपके साथ। तो चलिए खबरों के सफर की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। एन सी ई आर टी को एन डी ए सरकार ने मजबूर किया, इंडिया की जगह भारत की सिफारिश पर डी के शिवकुमार ने खोला मोर्चा। मराठा आरक्षण को लेकर अनिश्चितकालीन अनशन पर बैठे मनोज जरांगे, सरकार पर गुमराह करने का आरोप। कपिल सिब्बल का बी जे पी पर तंज, कहा राजनीतिक फायदे के लिए आप कितनी बार भगवान राम का इस्तेमाल करेंगे। वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर हुई बैठक, लॉ कमीशन ने कहा दो हज़ार चौबीस के चुनाव में इसे लागू करना मुमकिन नहीं। कानपुर में मेडिकल कॉलेज में भर्ती चौदह बच्चों के एच आई वी पॉजिटिव होने की फैली अफवाह, आरोपी के खिलाफ जांच शुरू। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने आज झुंझुनू के अड़ावता गांव में पूर्व केंद्रीय मंत्री शीशराम ओला की प्रतिमा का किया अनावरण। अब देखते हैं समाचार विस्तार से। विपक्ष की ओर से अपने साझा गठबंधन को इंडिया नाम दिए जाने के बाद से इस पर राजनीति जारी है। इस बीच एन सी ई आर टी समिति द्वारा किताबों में इंडिया को बदलकर भारत करने की सिफारिश के बाद एक बार फिर इसे लेकर सियासत तेज हो गई है। इस मामले में विपक्षी नेताओं ने केंद्र सरकार पर हमला बोलना शुरू कर दिया है। अब कर्नाटक के deputy C M D K Shivakumar ने एन सी ई आर टी panel की सिफारिश पर प्रतिक्रिया देते हुए केंद्र के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि सरकार के साथ कुछ गलत हुआ है। वे भारतीयों के दिमाग को भ्रमित क्यों कर रहे हैं? उन्होंने जो भी रुख अपनाया है वो पूरी तरह से जन विरोधी और भारत विरोधी है। कर्नाटक के deputy C M D K Shivakumar ने इस मुद्दे पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा, हम Reserve Bank of India, Indian Administrative Service और इंडियन फॉरेन सर्विसेज क्यों कह रहे हैं? हमारे पासपोर्ट में रिपब्लिक ऑफ इंडिया है। मुझे लगता है कि सरकार के साथ कुछ गलत हुआ है। वो भारतीयों के दिमाग को भ्रमित क्यों कर रहे हैं? उन्होंने जो भी रुख अपनाया है वो पूरी तरह से जन विरोधी है। मैं आपको बता रहा हूं कि उन्हें N C E R T N D A सरकार द्वारा मजबूर किया गया है। ये बिल्कुल गलत है। आप इंडिया का इतिहास नहीं बदल सकते। कर्नाटक में जो पहले था वही जारी रहेगा। संगारेड्डी जिले के जहीराबाद में मोहम्मद अनवर को कांग्रेस अल्पसंख्यक महासचिव बनाया गया। तेलंगाना राज्य अल्पसंख्यक अध्यक्ष मोहम्मद सोहेल और तेलंगाना राज्य कांग्रेस अल्पसंख्यक उपाध्यक्ष अरहम मोहम्मद हबीब हुसैन, अल्पसंख्यक अध्यक्ष जिला संगारेड्डी निर्मला जयप्रकाश रेड्डी, अध्यक्ष कांग्रेस पार्टी संगारेड्डी जिला मोहम्मद मुल्तानी ने मोहम्मद अनवर को कांग्रेस अल्पसंख्यक महासचिव पद का पत्र सौंपा और बधाई दी। इस अवसर पर जिला कांग्रेस अल्पसंख्यक संयोजक मोहम्मद वाजिद अहमद उपस्थित थे। मोहम्मद अनवर ने सभी का धन्यवाद दिया। जहीराबाद से नेमतुल्लाह की रिपोर्ट।
पूर्व विधायक राजगोपाल रेड्डी ने भारतीय जनता पार्टी छोड़ दी है। वो फिर से कांग्रेस में शामिल होंगे। उन्होंने हाल ही में संपन्न हुए उपचुनाव में मुनुगोड़े विधानसभा सीट से चुनाव लड़ा था। हालांकि उन्हें सफलता नहीं मिली थी। गौरतलब है कि तेलंगाना विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी की ओर से जारी उम्मीदवारों की पहली लिस्ट में राजगोपाल रेड्डी का नाम शामिल नहीं था। राजगोपाल भोंगीर से कांग्रेस सांसद वेंकट रेड्डी के छोटे भाई हैं। वो पिछले साल अगस्त में कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए थे। कार्यकर्ता मनोज जरांगे ने मराठा आरक्षण लागू करने के लिए बुधवार से अनिश्चितकालीन अनशन शुरू कर दिया है। उन्होंने महाराष्ट्र सरकार को दी गई चालीस दिन की समय सीमा समाप्त हो जाने के बाद समुदाय के लिए आरक्षण की मांग को लेकर विरोध शुरू किया। मराठा आरक्षण की मांग को राज्य में पुनः सुर्खियों में आए चालीस वर्षीय जरांगे ने जालना जिले के अपने पैतृक गांव अंतरवाली सराटी में अपना आंदोलन शुरू किया। अनशन पर बैठने से पहले जरांगे ने पत्रकारों से कहा, मराठा आरक्षण पर फैसले को लेकर महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने मुझसे चालीस दिन इंतजार करने को कहा था, लेकिन उन्होंने फैसला नहीं किया, इसलिए मैंने अपने गांव में अनशन करने का फैसला किया है। राज्यसभा सांसद कपिल सिब्बल ने बुधवार पच्चीस अक्टूबर को भारतीय जनता पार्टी पर राजनीतिक लाभ के लिए भगवान राम का इस्तेमाल करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि सत्तारूढ़ पार्टी अपने किसी अच्छे काम को नहीं गिनाती है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट करते हुए कपिल सिब्बल ने बीजेपी से पूछा, राजनीतिक फायदे के लिए आप कितनी बार भगवान राम का इस्तेमाल करेंगे? आप भगवान राम के गुणों को क्यों नहीं अपनाते? उनकी वीरता, शौर्य, निष्ठा, करुणा, प्रेम, आज्ञाकारिता और साहस कुछ भी आपके शासन में दिखाई नहीं देता। यहाँ रुकने एक छोटे से ब्रेक के लिए जल्द हाजिर होंगे।
हिंदुस्तान के हर कोने में हम हैं मौजूद। चौबीस घंटे हालात पर गहरी नजर, खबरों से जुड़े चुभते सवालात और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज, जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें K P news twenty four seven.
Noor education trust Bidar की ओर से चलाए जाने वाला Noor M Ed and B Ed college Bidar, recognized by N C T E Delhi and affiliated to Gulbarga University Gulbarga. Admission are open for the academic year two thousand twenty-two twenty-three. विशेषज्ञ और सक्षम शिक्षकों द्वारा शिक्षा प्राप्त करने के लिए Noor M Ed and B Ed college में दाखिला लें और शांत वातावरण में शिक्षा प्राप्त करें। Bidar शहर में बेहतर शिक्षा का एकमात्र केंद्र Noor M Ed and B Ed college, Shahpur gate, Bidar. Phone numbers double nine four five two eight three nine two zero, eight four eight triple two one two nine seven.
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। देश में वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर नई दिल्ली में बुधवार पच्चीस अक्टूबर को चल रही बैठक समाप्त हो गई है। मीटिंग खत्म होने के बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, पूर्व सॉलिसिटर जनरल हरीश साल्वे, जम्मू कश्मीर के पूर्व सी एम गुलाम नबी आजाद, विधि आयोग के चेयरमैन ऋतुराज अवस्थी बैठक से निकल गए। बैठक की अध्यक्षता पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने की। पूरे देश में एक साथ चुनाव किस तरह से करवाए जा सकते हैं, इस पर विचार जानने के लिए समिति ने विधि आयोग को पच्चीस अक्टूबर को आमंत्रित किया था। लोक कमीशन की ओर से इस संबंध में पूरा रोड मैप तैयार किया जा रहा है। सूत्र बताते हैं कि आज भी बैठक में कमीशन की ओर से कमेटी के समकक्ष समक्ष जानकारी दी गई। वन नेशन वन इलेक्शन को अगर देश में लागू करना है तो उसके लिए कानून और संविधान में क्या संशोधन करने पड़ेंगे। पंजाब के फिरोजपुर से मध्य प्रदेश के सिवनी जा रही पातालकोट एक्सप्रेस एक चार छह दो चार के दो कोच में बुधवार पच्चीस अक्टूबर को आग लग गई। यह आग आगरा के थाना मालपुरा क्षेत्र के भदई रेलवे स्टेशन के पास लगी। न्यूज एजेंसी भारतीय रेलवे के हवाले से बताया कि इसमें कोई घायल नहीं हुआ। तुरंत आग लगे कोच को रेल से हटा दिया गया। वहीं न्यूज एजेंसी पी टी आई ने रेलवे के एक सूत्र के हवाले से बताया कि ट्रेन के आगरा स्टेशन से रवाना होने के बाद पौने चार बजे इंजन के बाद चौथे डिब्बे में आग लग गई। ये फिलहाल पता नहीं चल सका कि आग कैसे लगी। तमिलनाडु के चेन्नई में राजभवन के बाहर बुधवार पच्चीस अक्टूबर को पेट्रोल बम फेंका गया। मामले में पुलिस ने एक शख्स को हिरासत में लिया। गिंडी थाने में इसकी शिकायत दर्ज कराई गई। हिरासत में लिए गए शख्स का नाम करुक्का विनोद है। इस बीच बी जे पी तमिलनाडु के अध्यक्ष के अन्नामलाई ने कहा कि ये घटना राज्य में कानून व्यवस्था की वास्तविक स्थिति को दर्शाती है। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक विनोद ने तमिलनाडु विधानसभा से महीनों पहले पारित नीट विरोधी विधेयक पर हस्ताक्षर नहीं करने के लिए तमिलनाडु के राज्यपाल आर एन रवि के खिलाफ नारेबाजी भी की। पुलिस ने कहा कि विनोद सरदार वल्लभ भाई पटेल रोड पर अन्ना यूनिवर्सिटी की ओर से गिंडी आया और राजभवन के गेट के बाहर पेट्रोल बम फेंका। उत्तर प्रदेश के कानपुर में गणेश शंकर विद्यार्थी मेडिकल कॉलेज की बड़ी लापरवाही का मामला सामने आया। यहां लाला लाजपत राय चिकित्सालय में एक डॉक्टर ने चौदह बच्चों के शरीर में संक्रमित खून चढ़ाए जाने से उनके हेपेटाइटिस बी सी के साथ एच आई वी पॉजिटिव के लक्षण पाए जाने का दावा किया। बताया जा रहा है कि थैलेसीमिया विभाग ने एक सौ अस्सी मरीजों की स्क्रीनिंग की थी। इसमें चौदह मरीजों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। हालांकि अस्पताल के शीर्ष अधिकारी ने रिपोर्ट को खारिज कर दिया। अधिकारी ने कहा कि कथित तौर पर अफवाह फैलाने के आरोप में एक डॉक्टर के खिलाफ जांच का आदेश दिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक भयावह रोग से ग्रसित इन बच्चों को अलग अलग प्राइवेट अस्पतालों में ब्लड चढ़ाया गया था, जिसकी वजह से इनके शरीर में जानलेवा बीमारी फैली। हालांकि मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर संजय काला ने इसे महज अफवाह करार दिया है। डॉक्टर काला ने कहा कि दो हज़ार उन्नीस के बाद से अभी तक कोई H I V, H C V, H B S A G, thalassemia का संक्रमित मरीज नहीं पाया गया। यहाँ रुक रहे एक और छोटे से ब्रेक के लिए जल्द हाजिर होंगे।
हिंदुस्तान के हर कोने में हम हैं मौजूद। चौबीस घंटे हालात पर गहरी नजर, खबरों से जुड़े चुभते सवालात और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज, जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें K P news twenty four seven.
Noor education trust Bidar की ओर से चलाए जाने वाला Noor M Ed and B Ed college Bidar, recognized by N C T E Delhi and affiliated to Gulbarga University, Gulbarga. Admission are open for the academic year two thousand twenty-two twenty-three. विशेषज्ञ और सक्षम शिक्षकों द्वारा शिक्षा प्राप्त करने के लिए Noor M Ed and B Ed college में दाखिला लें और शांत वातावरण में शिक्षा प्राप्त करें। Bidar शहर में बेहतर शिक्षा का एकमात्र केंद्र Noor M Ed and B Ed college, Shahpur gate, Bidar. Phone numbers double nine four five two eight three nine two zero, eight four eight triple two one two nine seven.
Break के बाद बढ़ते आगे। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने आज झुंझुनू के अडावता गांव में पूर्व केंद्रीय मंत्री शीशराम ओला की प्रतिमा का अनावरण किया। इस अवसर पर सी एम अशोक गहलोत ने दो गारंटियां दी। पहले एक करोड़ चालीस लाख लोगों को पांच सौ रुपए में गैस सिलेंडर मिलेगा, वो दूसरी गृह लक्ष्मी गारंटी योजना का वादा किया। इसके बाद जनसभा प्रियंका गांधी ने जहां झुंझुनू की तारीफ की, वहीं भाजपा पर जमकर निशाना भी साधा। दूरदर्शन की रामायण में श्री राम का किरदार निभाने वाले अरुण गोविल ने हाल ही में अपकमिंग फिल्म नोटिस का आखिरी स्केड्यूल पूरा किया। इसी दौरान वो फिल्म के सेट पर घायल हो गए, लेकिन इस स्केड्यूल में कोई गड़बड़ी ना हो इसलिए उन्होंने दर्द सहते हुए अपने हिस्से की शूटिंग पूरी की। इस फिल्म में वो दीपिका चिखलिया के साथ नजर आएंगे। दीपिका ने अरुण के संग रामानंद सागर की रामायण में सीता मां का किरदार निभाया था। दोनों की जोड़ी को ऑडियंस ने खूब पसंद किया था। लंबे अरसे बाद दोनों फिर से एक साथ दिखाई देंगे। नोटिस के आखिरी स्केड्यूल के आखिरी दिन फिल्म के एक्टर और मेकर आदित्य प्रताप रघुवंशी ने अरुण गोविल के चोटिल होने के बारे में बताया। घटना चित्रकूट के सेट पर घटी जब अरुण को फिल्म की शूटिंग के दौरान एक शरीर के महत्वपूर्ण हिस्से में चोट लग गई। चलिए एक बार फिर से नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। एन सी ई आर टी को एन डी ए सरकार ने मजबूर किया, इंडिया की जगह भारत की सिफारिश पर डी के शिवकुमार ने खोला मोर्चा।
मराठा आरक्षण को लेकर अनिश्चितकालीन अनशन पर बैठे मनोज जरांगे, सरकार पर गुमराह करने का आरोप। कपिल सिब्बल का बीजेपी पर तंज, कहा राजनीतिक फायदे के लिए आप कितनी बार भगवान राम का इस्तेमाल करेंगे। वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर हुई बैठक, लॉ कमीशन ने कहा दो हज़ार चौबीस के चुनाव में इसे लागू करना मुमकिन नहीं। कानपुर में मेडिकल कॉलेज में भर्ती चौदह बच्चों के एच I we positive होने की फैली अफवाह, आरोपी के खिलाफ जांच शुरू। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने आज झुंझुनू के अड़ावता गांव में पूर्व केंद्रीय मंत्री शीशराम ओला की प्रतिमा का किया अनावरण। kp news के इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम ताजा खबरों के लिए आप बने रहिए kp news twenty four seven के साथ। धन्यवाद।